हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में और फिर से मैं आज आप लोगों के साथ एक बढ़िया सी वीडियो शेयर कर रही हूँ। तो आई होप आप लोग को अच्छा लगेगा। तो ये वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले नानी जी से। तो यहाँ पर देखिए नानी जी चारपाई पे बैठ के और लहसुन की जो कलियाँ होती हैं एक एक कर रही हैं, साफ़ कर रही हैं, क्योंकि इस लहसुन की बुआई खेत में होने वाली है। तो नानी जी बता रही हैं कि किस तरह से खेत में लहसुन की बुआई करना है। तो काफ़ी चीज़ें इन्होंने बताया है कि किस तरह से बुआई करना है। तो हम खेत में लहसुन की आज बुआई करने वाले हैं। तो नानी को हम लहसुन साफ़ करने देते हैं। अभी हम चलते हैं खेत में। तो यहाँ पर देखिए मामी जी हैं जो खेत में धान की पिटाई कर रही हैं। तो दोस्तों बरसात के समय में खेत में बहुत ज़्यादा पानी लग गया था, इस वजह से धान की जो कटाई है लेट हुई है। जब खेत का पानी सूख गया है उसके बाद धान की कटाई हुई है, तो इसी वजह से पिटाई भी जो है इसकी देर से ही हो रही है। तो ये देखिए मामी जी काफ़ी मेहनत कर रही हैं, धान की पिटाई कर रही हैं। और दोस्तों देखिए खेत में कहीं कहीं पहिया धान लगा हुआ है जिसमें दाना नहीं होता है, उसको भी धार धार हंसुए से काट लिया जाएगा। तो धान काटने के लिए जो हंसुआ होता है वो अलग होता है, उसमें दाने दाने से बने होते हैं, जिससे कि बहुत ही फास्ट जल्दी ही धान कट के गिर जाते हैं। तो इसी की मदद से देखिए कहीं कहीं पे पहिया जो धान है उसको काट लिया जाएगा और उसको गाय भैंस को खिलाया जाएगा। तो दोस्तों अब खेत की सफाई हो रही है और देखिए एक जंगली पौधा है, बड़ा ही प्यारा सा है और साथ में खेत में देखिए भतुआ लगा हुआ है। इसकी सब्जी भी बहुत ही अच्छी बनती है, साथ में इसका दाल जो है बहुत ही टेस्टी बनता है, जिसे दलपहिता बोला जाता है। गांव में अक्सर हर घर में दलपहिता बनाया जाता है और ठंडियों में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है सेहत के लिए, गर्माहट होती है इससे शरीर में, बड़ा अच्छा है, फ़ायदेमंद है सेहत के लिए। तो खेत में से हम बतुआ भी निकालेंगे और शाम के टाइम पे इसका दाल बनाएंगे। तो दोस्तों देखिए खेत में से हमने ढेर सारा बथुआ निकाल लिया है। इसके जो पत्ते होते हैं देखिए बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होते हैं, नरम होते हैं और ये खाने में भी जो है बथुआ बहुत ही टेस्टी लगता है। और यहाँ पे देखिए मामी और मौसी मिल के लोग धान की अभी पिटाई कर रहे हैं। और अब बारी आती है देखिए लहसुन की बुआई। जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था कि खेत में हमारे लहसुन की बुआई होने वाली है। तो ये देखिए लहसुन की कलियां नानी ने फोड़े थे, वही ले लिया है मम्मी ने और इसको अभी खेत में लगाना है। तो खुरपी की मदद से देखिए मिट्टी को हटा हटा के एक एक लहसुन इस तरह से डाल देना है और मिट्टी से लहसुन को दबा के और ढक देना है।
तो कियारी बना के और इसमें लहसुन बोया जा रहा है बढ़िया से। तो सभी लोग इसी में लगे हुए हैं, बच्चे बूढ़े सब लहसुन बो रहे हैं। ये देखिए नानी बैठी हैं, बता रही हैं कि किस तरह से लहसुन बोना है खेत में। तो उसी हिसाब से उनके बताए अनुसार खेत में हम लोग लहसुन बो रहे हैं। तो सभी ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत किया है आज, सब लोग मेहनत कर रहे हैं खेत में। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर आपको पसंद हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करिएगा, शेयर करिए, मेरे चैनल ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा एंड साथ में आप कमेंट सेक्शन में जाके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो कैसी लगी। और इसी तरह के वीडियोस को देखना है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं इस तरह की video time to time update करती रहूँगी। सो दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद मेरा वीडियो आप सभी को देखने के लिए। Bye bye.